हेलो दोस्तों, तो स्वागत है Monu Tutorials Academy में। तो ये हमारे induction motor का लेक्चर नंबर फिफ्थ है, जिसमें हम determination of efficiency के बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें क्या होता है, बेसिकली मैं शॉर्ट में बता देता हूँ कि जो हमारे स्मॉल मोटर के लिए तो डायरेक्टली लोड से कनेक्ट करके हम efficiency को फाइंड आउट कर लेते हैं, लेकिन क्या होता है कि जो हमारा लार्ज मोटर होता है उसमें ये डिफ़िकल्ट होता है, इसलिए हम दो टाइप के टेस्ट यूज़ करते हैं, no load test और blocked rotor test. ठीक है, तो चलिए इसको पढ़ना शुरू करते हैं। तो जो topic है हमारा वो है determination of efficiency. तो इसमें क्या है, जो efficiency होता है स्मॉल मोटर वो डिटरमाइन हो जाता है बाय डायरेक्टली लोडिंग डैम, और हम मेजर कर लेते हैं input and output powers. Okay, अब जब हमारा लार्ज मोटर के लिए क्या होता है, ये डिफ़िकल्ट होता है अरेंज करना लोड को इसमें, और जो इससे क्या होता है हमारा पावर लॉस होता है वो ज़्यादा हो जाता है, पावर लॉसेज जब हम डायरेक्टली, अ, टेस्ट करते हैं लोड के साथ। ठीक है, तो देयरफॉर इसलिए हम क्या करते हैं कि इनडायरेक्ट मेथड को यूज करते हैं डिटरमाइन करने के लिए efficiency of 3 phase induction motor में। ठीक है, तो जो हम परफॉर्म करते हैं टेस्ट वो फा-, मतलब efficiency फाइंड आउट करने के लिए, तो वो दो टाइप के टेस्ट यूज़ करते हैं, no load test और blocked rotor test. आइए इसको हम डिटेल में पढ़ते हैं। जो हम पहले पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे no load test के बारे में। तो जो हमारा no load test होता है उसको हम ओपन सर्किट टेस्ट भी बोलते हैं। ठीक है, तो जब एग्ज़ाम में ओपन सर्किट के टेस्ट के नाम से भी आ सकता है, तो आप no load test के बारे में ही उसमें लिख सकते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, जो हमारा no load test होता है induction motor, वो सिमिलर होता है हमारे open circuit test of the transformer के। ठीक है, और क्या होता है, ये मोटर होता है जो is not connected from its load and the rated voltage at the rated frequency is applied to the stator run of the motor without load. जो हमारा मोटर होता है वो कनेक्टेड नहीं होता है लोड के साथ, और जो हमारा रेटेड वोल्टेज होता है और रेटेड फ्रीक्वेंसी होता है वो अप्लाइड करते हैं हम स्टेटर को, जिससे हमारा मोटर रन होता है विदाउट एनी लोड के। ठीक है, तो the two watt meter method measure the input power of the system. जो इसमें हमारा टू वाट मीटर मेथड होता है वो हमारा मेजर करता है input power of the system को। ओके, और जो हमारा वोल्ट मीटर है वो मेजर करता है हमारे स्टैंडर्ड रेटेड सप्लाई वोल्टेज को। और इसमें एक और इंस्ट्रूमेंट होता है हमारा एम मीटर, वो मेजर करता है हमारे नो लोड करंट को, जिस, since the motor is running at no load. और हमारा मोटर है जो रन करता है किस पे, एट नो लोड पे। ओके, तो जो हमारा टोटल पावर होगा वो इक्वल हो जाएगा कांस्टेंट आयरन लॉस के, friction and winding losses of the motor के। ओके, तो ये जो पी कांस्टेंट हमारा वो इक्वल हो जाएगा P one plus P two मतलब sum of the two watt meter readings के। ओके, तो देखिए गाइस यहाँ पे हमने 3 फेज सप्लाई दिया है, rated voltage and rated frequency applied किया है हम किसमें, induction motor में। और क्या है यहाँ पे हमारा वोल्ट मीटर इंस्ट्रूमेंट लगा हुआ है और एक एम मीटर लगा हुआ है, और साथ में ही हमारा क्या है टू वोल्ट मीटर मेथड भी यूज्ड हुआ है। और ये हमारा क्या है 3 phase induction motor है, ठीक है, और इसमें कोई मैकेनिकल लोड नहीं है। ओके, तो ये हमारा क्या था, सर्किट डायग्राम था no load test का और 3 phase induction motor का। ओके, जो हमारा वी आई एन एल है वो हमारा इनपुट लाइन वोल्टेज होता है, और जो पी आई एन एल है वो हमारा total 3 phase input power at no load है। और जो यहाँ पे हमारा आई नोट है वो मतलब क्या है, इनपुट लाइन करंट है। अब तो यहाँ पे क्या है कि जो वी आई पी है हमारा इनपुट फेज वोल्टेज है, ठीक है, तो जो हमारा पी आई एन एल है वो इक्वल होता है root three V I N L I naught cos phi naught के, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, जो हमारा आई म्यू होगा वो आई नोट साइन फाई नोट के होगा, और जो आई ओमेगा वो इक्वल होगा I naught cos phi naught के, ठीक है। और जो हमारा आर ओ है, और आर ओ इक्वल हो जाएगा वी आई पी अपॉन में आई ओमेगा। तो यहाँ पे आपने पढ़ा होगा कि जो V is equal to I R होता है ओम्स लॉ, तो यहाँ पे क्या कर दिया हमने, बस आर को ले लिया है और वी अपॉन आई हो गया है, ठीक है। तो रेजिस्टेंस और वोल्टेज और करंट है ये इस टाइप का है। और जो हमारे यहाँ पे रिएक्टेंस है वो भी इक्वल है वी आई पी अपॉन में आई म्यू के। तो इन सारे को हम इसे पुट करके हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। Now next is blocked rotor और शॉर्ट सर्किट टेस्ट। तो जो अगला टेस्ट है हमारा वो है blocked rotor test और शॉर्ट सर्किट टेस्ट, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो हमारा blocked rotor test है ऑफ induction motor का वो भी सिमिलर होता है हमारे short circuit test of transformer के। और इस टेस्ट में क्या होता है, जो हमारा शाफ्ट होता है मोटर का वो कनेक्टेड होता है so that it can not move, और इसलिए ये मूव नहीं होता, ठीक है। शाफ्ट हमारा कनेक्टेड होता है मोटर के साथ, इसलिए हमारा क्या होता है मूव नहीं होता। और जो हमारा रोटर वाइंडिंग है वो शॉर्ट सर्किटेड होता है, ओके। अब क्या होगा, स्लिप रिंग मोटर में क्या होता है कि जो हमारा रोटर वाइंडिंग है वो शॉर्ट सर्किटेड होता है थ्रू किसके, स्लिप रिंग के। और इन केस ऑफ मतलब क्या, जब हमारा केज मोटर होता है तो क्या होता है कि जो हमारा रोटर बार है वो परमानेंटली शॉर्ट सर्किटेड होता है, ओके। तो क्या यहाँ पे था कि जो हमारा स्लिप रिंग मोटर होता है उसमें क्या होता है कि जो रोटर वाइंडिंग है वो शॉर्ट सर्किटेड होता है थ्रू स्लिप रिंग, और जो हमारा केज मोटर है उसमें क्या होता है, जो रोटर है, रोटर बार्स वो परमानेंटली शॉर्ट सर्किटेड होते हैं, ओके। तो इस टाइप को, इस टाइप ऑफ मोटर मतलब इस टेस्ट को हम क्या बोलते हैं, लॉक्ड रोटर टेस्ट भी बोलते हैं, ठीक है। तो लिखा हुआ है this test is also called the locked rotor test. तो हम इस वाले blocked rotor test को हम क्या बोल सकते हैं, लॉक्ड रोटर टेस्ट भी बोल सकते हैं, ठीक है।
अब है when a reduce voltage at the reduce frequency is applied to the stator through three phase auto transformer so that full load current flow in the stator, the following three readings are obtained. तो क्या होगा जब हम मतलब वोल्टेज को रिड्यूस कर देंगे और फ्रीक्वेंसी को भी रिड्यूस कर देंगे, फिर हम अप्लाई करेंगे स्टेटर पे और 3 phase induction motor auto transformer, तो क्या होगा उसमें हमारा फुल लोड करंट फ्लो होने लगेगा स्टेटर में, और जो हमारे तीन फ्लोइंग मतलब तीन रीडिंग है इस टाइप के देखिए। सो, दोस्तों ये हमारा सर्किट डायग्राम है blocked rotor test का। तो हमने यहाँ पे रिड्यूस वोल्टेज और रिड्यूस फ्रीक्वेंसी को अप्लाई किया है और यहाँ पे हमारे इंस्ट्रूमेंट लगे हैं वोल्ट मीटर, एम मीटर और साथ में टू वोल्ट मीटर मेथड, और यहाँ पे हमारा 3 phase induction motor है। ओके, हमारी जो रीडिंग आई है, तीन रीडिंग आई है हमारे पास। तो जो हमारा फर्स्ट रीडिंग होगा वो total power input on short circuit होगा। जो पी एस सी होगा वो इक्वल होगा हमारे algebraic sum of the two watt meter reading के, ठीक है। और जो हमारा सेकंड रीडिंग होगा एम मीटर से, वो होगा हमारा कि I S C L equal होगा हमारे line current on short circuit. और जो हमारा रीडिंग ऑफ वोल्ट मीटर होगा थर्ड, वो होगा हमारा V S L equal to line voltage on the short circuit. और जो पी एस सी इक्वल हो जाएगा root three V S C first cos phi S C, ठीक है। तो ये तीन रीडिंग आई है हमारे इस, मतलब इस वाले टेस्ट में। वो जो वहाँ पे हमारा कोश क्वेश्चन मार्क फाइव सी जो बना था वो हमारा power factor on short circuit है। और जो हमारा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा मोटर का refer to the stator R E one is क्या होगा, आर ई वन हमारा इक्वल होगा P S C P upon में आई स्क्वायर एस सी पी के, ठीक है। और जो इक्विवेलेंट इम्पीडेंस होगा हमारे मोटर का refer to the stator Z E one is, तो जो हमारा जेड ई वन वो होगा वो हो जाएगा V S C P upon में I S C P के, ठीक है। अब हमारा जो इक्विवेलेंट रिएक्टेंस होगा ऑफ द मोटर के रेफर टू द स्टेटर, तो वो हमारा होगा X E E one equal होगा हमारा under root Z E one का square minus R E one का स्क्वायर। तो हमारा ये तीनों इक्विवेलेंट आ गया। फर्स्ट आया था रजिस्ट इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का, फिर आया था इक्विवेलेंट इम्पीडेंस का और फिर इक्विवेलेंट रिएक्टेंस का। तो मैंने सारे फॉर्मूले अच्छे से क्लियर कर दिए होंगे। I hope दोस्तों कि ये video देख के आपको पूरी efficiency कैसे फाइंड करते हैं दो टेस्ट में, लार्ज मोटरों में, induction motor में, जो हमारे दो टाइप के टेस्ट थे, no load test और एक हमारा blocked rotor test. तो इस video से आपको बिल्कुल क्लियर हुआ हुआ होगा। तो अगर आपको क्लियर हुआ होगा तो हमारे इस video को लाइक कर देना, और अगर इस टेस्ट वाले टॉपिक्स में अगर कोई भी डाउट है या कोई भी क्वेश्चन है तो comment box में आप बता सकते हैं, तो उस क्वेश्चन का मैं आंसर दे दूंगा। और हाँ गाइज, अगर आपको ऐसे video देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ में बेल आइकन भी दबा दो कि जिसकी वजह से आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगी video की। और हाँ दोस्तों, इस पे क्या है, जो मेरे चैनल पे क्या है कि अब से इंजीनियरिंग के साथ साथ मेडिकल्स के भी टॉपिक्स आएंगे, ठीक है। तो ये मतलब हेल्पफुल होगा चैनल इंजीनियरिंग स्टूडेंट का और साथ में मेडिकल स्टूडेंट का। Okay, so thank you.